हेलो स्टूडेंट्स, क्लास नाइन्थ के maths के इलेवेंथ चैप्टर में आपका स्वागत है, जिसका नाम है Surface Area and Volume। आज के वीडियो में हम लोग Surface Area and Volume का NCERT का थर्ड exercise सॉल्व करेंगे। इस वीडियो के पहले मैंने फर्स्ट exercise और सेकंड exercise के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप बाद में जाकर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिलहाल के लिए हम लोग थर्ड exercise को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, find the volume of the Right Circular Cone with radius 6 और हाइट 7 सेंटीमीटर। तो हमें volume फाइंड करना है, वो भी कोन का, ठीक है। तो कोन का volume का फॉर्मूला देखिए, मैं लिख रहा हूं यहाँ पे। volume का फॉर्मूला होता है one by three pi r square h, ठीक है। तो पहले वाले केस में one by three into pi की वैल्यू twenty two by seven, radius दिया है सिक्स, तो क्योंकि रेडियस का स्क्वायर है तो हम लोग सिक्स दो बार लिखेंगे। हाइट सेवन दिया है पहले वाले में, तो यहाँ पे सेवन लिखेंगे। तो ये सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, थ्री से ये सिक्स टू टाइम्स में हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आएगा two sixty four, two sixty four centimetre cube. दूसरे वाले केस में, दूसरे वाले केस में क्या volume आएगा, वन बाई थ्री पाई मतलब twenty two by seven, radius का स्क्वायर मतलब थ्री पॉइंट फाइव दो बार, थ्री पॉइंट फाइव दो बार, और हाइट दिया है ट्वेल्व, तो ये थ्री से फोर बार में कट हो जाएगा। सेवन जो है वो थ्री पॉइंट फाइव को जीरो पॉइंट फाइव टाइम्स में कट कर देगा, और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, one fifty four, one fifty four centimetre cube, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, find the capacity in litres of a conical vessel with radius seven centimetre, slant height twenty five centimetre, ठीक है। तो कैपेसिटी मतलब होता है volume निकालना, लेकिन हमें volume लीटर्स में निकालना है, याद रखिएगा। तो पहले हम लोग volume निकालेंगे, ठीक है। volume का फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया है, क्या होता है volume का formula, one by three pi r square h. Question में हमें स्लेंट हाइट गिवन है, ध्यान दीजिएगा, स्लेंट हाइट एल को कहते हैं, ठीक है। तो पहले वाले केस में पहले हमें हाइट निकालना होगा। आपने स्लेंट हाइट का फॉर्मूला पढ़ा होगा, L square is equal to height का स्क्वायर प्लस रेडियस का स्क्वायर। ये मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था। एल हमें गिवन है ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर। एच हमें नहीं पता तो ऐसे रहने देंगे, एच का स्क्वायर, are का स्क्वायर मतलब सेवन का स्क्वायर, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा, six twenty five h square, seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, फोर्टी नाइन इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव माइनस forty nine, इधर एच स्क्वायर, ये माइनस कर लीजिएगा, आपका आंसर आएगा five seventy six h square. ये स्क्वायर, अ, लेफ्ट हैंड साइड आएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा एच स्क्वायर, सॉरी ये स्क्वायर हट जाएगा ना, तो एच की वैल्यू आ जाएगी, ये रूट सॉल्व कर लीजिएगा, आपकी वैल्यू आएगी 24। तो हाइट निकल गया 24। तो अब हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। Volume का फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई थ्री पाई मतलब twenty two by seven, radius कितना है सेवन है तो सेवन दो बार, हाइट कितना है ट्वेंटी फाइव है, सॉरी ट्वेंटी फोर है, यहाँ ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो थ्री से ये एट बार में कैंसिल होगा, सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, ऊपर मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आपका आंसर आएगा ट्वेल्व थ्री टू, लेकिन हमारा आंसर सेंटीमीटर में आएगा, सेंटीमीटर क्यूब। लेकिन हमें अपना आंसर लीटर में निकालना था, तो जब भी लीटर में निकालना हो और दिया सेंटीमीटर हो तो लीटर लगाने के लिए जो लिखा है ना वन टू थ्री टू, इसे थाउजेंड से डिवाइड कर दीजिए और सेंटीमीटर क्यूब की जगह लीटर लिख दीजिए। अगर सेंटीमीटर क्यूब से लीटर में जाना है तो चुपचाप एक हज़ार से डिवाइड कर दीजिए। ये Volume क्या आ जाएगा one point two three two litre, ये कैपेसिटी होगी। ठीक है, पहले वाले केस में वीडियो पॉज करिए, नोट कर लीजिए। अब सेकंड वाले में देखिए हाइट दिया है ट्वेल्व, स्लेंट हाइट दिया है थर्टीन, रेडियस नहीं दिया है सेकंड वाले में। तो हम लोग स्लेंट हाइट का फॉर्मूला जानते हैं, L square is equal to H square plus radius का स्क्वायर। स्लेंट हाइट एल दिया है थर्टीन, यहाँ थर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा, हाइपोटेनियस दिया है, सॉरी हाइट दिया है ट्वेल्व, यहाँ ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा, रेडियस का स्क्वायर थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है, और यहाँ आर का स्क्वायर वन फोर्टी फोर को इधर लेके आइए तो वन सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर माइनस कर लीजिएगा, तो माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, रेडियस का स्क्वायर, ये स्क्वायर उस तरफ जाएगा तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो रेडियस की वैल्यू आ जाएगी फाइव, फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, अब Volume का फॉर्मूला लगा देंगे, वन बाई थ्री पाई मतलब ट्वेंटी टू बाई सेवन है ना, twenty two by what seven, radius कितना है फाइव है तो फाइव दो बार आएगा, फाइव इंटू फाइव। ठीक है, हाइट कितनी है ट्वेल्व की है, यहाँ पे ट्वेल्व आएगा, थ्री से ये फोर बार में कट जाएगा, ऊपर मल्टीप्लाई डिवाइड कर लीजिएगा तो ये आएगा three one four point two eight five seven centimetre cube. हमारा आंसर सेंटीमीटर क्यूब में आएगा। अगर आपको इसे लीटर में बदलना है तो मैंने आपको बताया था थाउजेंड से चुपचाप डिवाइड कर दीजिए, three one four point two eight five seven, इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो ये सेंटीमीटर क्यूब से लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब थाउजेंड से डिवाइड कर लीजिएगा, zero point three one four litre आएगा। ठीक है, ये Volume होगा। ओके, मैंने बस तीन डेसिमल प्लेस तक लिखा है अपना आंसर। ठीक है, डिवाइड करके आप लोग चेक कर सकते हैं। अब हम लोग थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
थर्ड क्वेश्चन है height of cone is 15 centimetre, volume is इतना, फाइंड द रेडियस। ये तो आसान ही क्वेश्चन है। Volume दे दिया है कोन का 1570 और हाइट दे दिया है 15, हमें रेडियस फाइंड करना है। Volume का फॉर्मूला क्या होता है, one by three pi r square h. Volume की जगह 1570 लिख देंगे, वन बाई थ्री
पाई की जगह बोला है 3.14 लेने के लिए, तो यहाँ पे 3.14 ले लेंगे। रेडियस नहीं पता तो आर स्क्वायर ही रहने देंगे। हाइट हमें पता है 15, तो यहाँ पे 15 ले लेंगे। तो 3 से ये 5 टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा, हमें मिलेगा 1570, 3.15 मल्टीप्लाई बाई 5 इंटू आर स्क्वायर। ये पॉइंट हटाइए, नीचे दो जीरो आ जाएगा, तो 100 1570 मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू 100 डिवाइडेड बाई, ये 3.14 था, सॉरी 314 हो गया था, ये 314 ऊपर है तो नीचे आ जाएगा, इंटू 5 भी ऊपर है तो ये भी नीचे आ जाएगा, और इधर हो जाएगा आर का स्क्वायर। ठीक है, अब 314 और 5 को मल्टीप्लाई करके देखिएगा क्या आएगा। ऊपर मैं लिख रहा हूँ 1570 इंटू 100, इधर आर स्क्वायर लिख रहा हूँ। नीचे जब आप मल्टीप्लाई करेंगे 314 को 5 से तो आपका आंसर आएगा 1570। फिर ये से ये कट जाएगा, तो R square is equal to 100 हो जाएगा, तो R is equal to root hundred, root hundred solve करेंगे तो आर की वैल्यू 10 आएगी, यही हमारा आंसर हो जाएगा। 10 क्या सेंटीमीटर ना, बस। चौथा क्वेश्चन लगाते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, volume of right circular cone is of height 9 centimetre is 48 pi, find diameter of base. तो हाइट दिया है 9, volume दिया है 48 पाई, हमें डायमीटर यानी रेडियस निकालना पड़ेगा तब ना डायमीटर आएगा। फिर से वही चीज है, क्वेश्चन उसी टाइप का, volume दिया है हमें 48 पाई, याद रखिएगा पाई के फॉर्म में दिया है, हाइट दिया है 9, रेडियस निकालना पड़ेगा तभी ना डायमीटर आएगा। तो volume is equal to क्या होता है, one by three pi R square H. तो volume की जगह क्या लिख देंगे, 48 पाई, यहाँ आ जाएगा one by three pi R square into H की जगह 9 लिख देंगे, 3 से 3 बार में कट जाएगा, ये पाई से ये पाई कट जाएगा, हमें मिलेगा 48 is equal to R square multiply by 3, 3 नीचे चला जाएगा, 48 बाई 3 इधर आर स्क्वायर हो जाएगा, 3 से ये 16 बार में कट जाएगा, तो हमें मिलेगा finally R square is equal to 16, R is equal to root sixteen, तो आर is equal to 4 आ जाएगा, 4 सेंटीमीटर। तो डायमीटर दुगना होता है रेडियस का, तो 4 है तो 8 सेंटीमीटर होगा डायमीटर। आंसर। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 है, a conical pit of top diameter 3.5 metre, 12 metre deep, what is capacity in kilolitres. Question में बोल रहा है डायमीटर जो है वो 3.5 का है, डीप मतलब होता है हाइट, ठीक है, डीप मतलब गहरा होता है, तो उसे आप हाइट से रिलेट कर सकते हैं। तो हाइट दिया है 12, तो ऐसा मैं कह सकता हूँ डायमीटर 3.5 है तो रेडियस हो जाएगा डायमीटर का आधा यानी 3.5 का आधा, ठीक है, और हाइट दिया है 12, हमें कैपेसिटी निकालना है वो भी किलोलीटर में, ठीक है, तो पहले कैपेसिटी हम लोग निकालेंगे मीटर में, ओके।
ये सब मीटर में गिवन था, याद रखिएगा। कैपेसिटी मतलब होता है volume, पहले volume निकालना पड़ेगा, one by three pi r square h होता है volume, तो volume is equal to one by three, pi की value twenty two by seven, r square मतलब थ्री पॉइंट फाइव बाई टू दो बार, थ्री पॉइंट फाइव बाई टू दो बार आएगा, इंटू हाइट कितना दिया है ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, तो थ्री से ये फोर बार में कटेगा, टू और टू और ये फोर को काट देंगे, सेवन थर्टी फाइव को सॉरी थ्री पॉइंट फाइव को जीरो पॉइंट फाइव टाइम्स में कट करेगा, तो ये ट्वेंटी टू और जीरो पॉइंट फाइव और थ्री पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आपका आंसर आएगा thirty eight point five metre cube आएगा, क्योंकि सारा यूनिट मीटर में दिया है। अब मैंने आपको सेंटीमीटर क्यूब से लीटर में जाने का तरीका बताया था, हमें क्वेश्चन में बोल रहा है लीटर में फाइंड करना, वो भी किलो लीटर, ठीक है। तो लीटर में जाने का तरीका होता है, अगर मीटर क्यूब है तो जस्ट आप थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। मीटर क्यूब से लीटर में जाना है तो बस थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, लेकिन हमें किलो लीटर फाइंड करना था, तो किलो लीटर फाइंड करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड कर दीजिए, तो ये लीटर से किलो लीटर हो जाएगा, तो थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल, volume आ जाएगा thirty eight point five kilo litre. आई बात समझ में? क्वेश्चन में जब हम लोगों ने volume फाइंड किया तो मीटर क्यूब में आया, लेकिन हमें लीटर में निकालना था, तो मीटर क्यूब से अगर लीटर में जाना है तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, लेकिन क्वेश्चन में किलो लीटर बोला था, किलो लीटर बोला है तो थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा और लीटर की जगह किलो लीटर लिख सकते हैं, फिर थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल, thirty eight point five kilo litre, बस सिंपल। क्वेश्चन नंबर सिक्स लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है volume of right circular cone, right circular cone is इतना, volume दिया है, डायमीटर दिया है ट्वेंटी एट, हाइट निकालना है, स्लेंट हाइट निकालना है और कर्व Surface Area निकालना है। तो हलवा है क्वेश्चन, है ना। Volume कितना दिया है नाइन एट फाइव सिक्स, ठीक है, डायमीटर दिया है, डायमीटर ट्वेंटी एट दिया है, तो रेडियस क्या हो जाएगा फोर्टीन हो जाएगा, डायमीटर का आधा रेडियस होता है। अब देखिएगा हम लोग फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, v equal to one by three pi r square h, cone का ये फॉर्मूला होता है, v के जगह लिखेंगे नाइन एट फाइव सिक्स, इधर लिखेंगे वन बाई थ्री, पाई की जगह लिखेंगे twenty two by seven, radius की जगह लिखेंगे फोर्टीन, वो भी दो बार, और हाइट निकालना है तो ये थ्री से कुछ नहीं कटेगा, थ्री की जगह थ्री ही रहने देंगे, थ्री नहीं कैंसिल होगा किसी से। अब देखिए ये सेवन इस फोर्टीन को टू टाइम्स कैंसिल कर देगा, फोर्टीन टू में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो जाएगा one by three twenty two, fourteen two में मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी एट हो जाएगा इंटू एच, और हो जाएगा नाइन एट फाइव सिक्स। जो चीज़ें नीचे हैं वो ऊपर चल जाएंगी, तो nine eight five six, three नीचे है तो ऊपर चल जाएगा, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी एट नीचे आ जाएंगे, ठीक है, और इधर एच बचेगा। तो 28 से काटिएगा, ये जब आप 28 से काटेंगे 9856 को, ये 352 टाइम्स कट जाएगा। फिर 22 से काटिएगा 352 को, तो ये 16 बार में कट जाएगा। तो हाइट इज इक्वल टू मिलेगा 16 multiply by 3, that is height की वैल्यू मिलेगी 48 सेंटीमीटर। ठीक, तो हाइट तो आ गया, पहला वाला आंसर आ गया पहले पार्ट का। अब स्लेंट हाइट भी निकालना है। स्लेंट हाइट मतलब L square H square R square, ये फॉर्मूला मैंने आपको फर्स्ट वाले वीडियो में बताया था कि जो स्लेंट हाइट का स्क्वायर होता है वो हाइट के स्क्वायर और रेडियस के स्क्वायर के इक्वल होता है, है ना। तो स्लेंट हाइट निकालना यानी एल निकालना है तो एल का स्क्वायर, हाइट का स्क्वायर मतलब 48 का स्क्वायर, रेडियस का स्क्वायर मतलब रेडियस कितना है 14 है तो 14 का स्क्वायर। ठीक है, 48 का स्क्वायर करिएगा आप लोग, आपका आंसर आएगा 2304 प्लस 14 का स्क्वायर करिएगा तो ये 196 आएगा। और जब आप ये ऐड करेंगे तो 2500 आएगा। ये एल स्क्वायर हो जाएगा, तो एल की वैल्यू स्क्वायर उधर जाएगा तो स्क्वायर रूट में कन्वर्ट हो जाता है, आप लोग जानते हैं, तो 2500 आएगा। एल की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, 50 आ जाएगी। 50 क्या सेंटीमीटर ना, ठीक, स्लेंट हाइट आ गया 50 सेंटीमीटर, तो दूसरे वाले का आंसर आ गया। तीसरा वाला आंसर क्या निकालना है, curve surface area. Curve surface area क्या होता है, कोन का पाई आर एल होता है। पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन, रेडियस 14 है, स्लेंट हाइट 50 है, तो ये 7 से 2 बार में कटेगा, 22 इंटू फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड होता है, 22 और 100 को करेंगे तो 2200 आ जाएगा, यानी 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये कर्व Surface Area आ जाएगा। सिंपल, इतना आसान क्वेश्चन बताइए कहीं मिलेगा? नहीं मिलेगा। तीसरे पार्ट का आंसर है। ठीक, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 7 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 है, a right triangle ABC with sides 5 centimetre, 12 centimetre, 13 centimetre is revolved around 12 centimetre side. Find the volume of the solid so formed. अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है एक ट्रायंगल है एबीसी, यहाँ पे मैंने एक ट्रायंगल लिया है ए बी सी, कह रहा है 5, 12 और 13 का है, यहाँ पे 13 होगा, यहाँ पे 12 होगा, यहाँ पे 5 होगा। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा क्योंकि आप लोग फैमिलियर होंगे इस नंबर से, 12 और 5, 12 का स्क्वायर करिए, 5 का स्क्वायर करिए, 13 के स्क्वायर के इक्वल होगा। तो बेसिकली एक ये राइट एंगल ट्रायंगल होगा, आपको देखते ही पहचान जाना चाहिए था 5, 12 और 13 देखकर। ठीक है, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा जिसमें परपेंडिकुलर की वैल्यू 12 होगी, बेस की वैल्यू 5 होगी और हाइपोटेनियस की वैल्यू 13 होगी। कह रहा है इसे घुमाया जा रहा है, इस वाले साइड को पकड़कर इसे रोटेट किया जा रहा है। तो सोचिए आप, जब आप इसे रोटेट करेंगे तो कुछ इस तरह का फिगर बनेगा क्या?
इसे रोटेट करना है इस तरीके से। तो इस तरह का एक कोन फॉर्म होगा अगर आप रोटेट करेंगे। क्वेश्चन में बोला था ना कि 12 सेंटीमीटर साइड से रोटेट करना है, मतलब इसको नहीं घुमाना है, इस वाले को घुमाना है। इस वाले को घुमाएंगे तो कुछ इसी तरह का फिगर बनेगा, तो ये कोन बनेगा। तो कह रहा है इसी कोन का volume निकालना है, जो भी सॉलिड बनेगा उसी का volume निकालना है। तो कोन बन रहा है, ठीक है। तो volume का फॉर्मूला क्या होता है, कोन का volume का फॉर्मूला क्या होता है, one by three pi R square H. आप देख सकते हैं रेडियस क्या है, अगर इस कोन को घुमाया गया तो ये रेडियस होगा ना फाइव, तो रेडियस फाइव है। वन बाई थ्री पाई की value twenty two by seven, radius की वैल्यू फाइव हो जाएगी। हाइट की वैल्यू सोचिए क्या होगी, फाइव इंटू फाइव लिखिए पहले, हाइट की वैल्यू यही हाइट है ना ट्वेल्व, तो हाइट की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेल्व हो जाएगी। तो थ्री से फोर बार में कैंसिल हो जाएगा, ये सब सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आएगा थ्री हंड्रेड फोर्टीन के आसपास सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। ये सब सॉल्व कर लीजिएगा, इतना ही आएगा, थ्री हंड्रेड फोर्टीन के आसपास आएगा, पॉइंट में भी आ सकता है, ठीक है, लेकिन मैंने बस थ्री हंड्रेड फोर्टीन लिखा है, आप इतना भी लिख सकते हैं, ठीक है, यही volume होगा। बस आपको ये ध्यान देना था कि जब घुमाएंगे तो जो सॉलिड बनेगा वो एक्चुअली कोन बनेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर एट देखिए, कह रहा है if the triangle ABC in question number seven above is revolved around the side five centimeter, then find the volume so formed, find also the ratio of volume of the two solids formed obtained in question number seven and eight. Question में क्या कह रहा है मैं आपको बता रहा हूँ। आपने क्वेश्चन नंबर सेवन में इस वाले साइड के अलोंग घुमाया था, क्वेश्चन नंबर एट में कह रहा है कि आप घुमाइए पांच सेंटीमीटर वाले साइड से, मतलब अब आपको रोटेशन इस वाले साइड से करना है। तो पहले फिगर वापस बना लेंगे। अब आप ही सोचिए, जब आप इस वाले साइड से घुमाएंगे, मतलब इसको नहीं घुमाना है, घुमाना इसको है, है ना, तो कुछ इस तरह का फिगर फॉर्म होगा क्या, सोचिएगा बहुत ध्यान से, इस तरह का कोन एक फॉर्म होगा, देखिएगा। इसे थोड़ा इमेजिन कर पाना कठिन काम है। इस तरह का कोन फॉर्म होगा, दिख रहा है आपको? जब आप इस वाले साइड से रोटेट कराएंगे ट्रायंगल को तो इस तरह का कोन फॉर्म होगा, ये कोन दिख रहा है कि नहीं आपको, ये कोन फॉर्म होगा, ठीक है। इस कोन का हमें volume फाइंड करना है। इस कोन का volume क्या होगा, इसे मैं we to नाम दे दे रहा हूं, और क्वेश्चन वन में जो volume आया था, ये क्वेश्चन वन में volume आया था, इस volume को मैं we one नाम दूंगा क्योंकि दोनों का बाद में रेशियो भी निकालना है। We to का फॉर्मूला भी वही होगा जो अभी हम लोगों ने अप्लाई किया। We to का फॉर्मूला क्या होगा, one by three पाई आर स्क्वायर एच, तो वन बाई थ्री, पाई की वैल्यू है ट्वेंटी टू बाई सेवन, ठीक है। आर स्क्वायर मतलब रेडियस का स्क्वायर, रेडियस देखिए इस बार ये होगा, ये रेडियस होगा और जिसके साइड घुमाया जा रहा है वो हाइट कहलाएगा। ये हाइट है, ये रेडियस है इस बार, क्योंकि देखिए ये सर्कल बन रहा है, सर्कल में रेडियस ये होगा ना, तो रेडियस ट्वेल्व का है, तो आर स्क्वायर मतलब ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व दो बार, ठीक है। हाइट मतलब, हाइट मतलब होता है फाइव, ठीक है। अब इसे आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, ये फोर बार में कैंसिल हो जाएगा। volume कैलकुलेट कर लीजिएगा, आपका volume आएगा seven fifty four point two eight, ये we to आएगा। इसे आप लोग पता है क्या लिख सकते हैं, इसे आप लोग लिख सकते हैं टू फोर्टी पाई, ठीक है। कैसे लिख सकते हैं मैं बता रहा हूँ। ये वन बाई थ्री था ना, पाई मत कैलकुलेट करिए, पाई की पाई रहने दीजिए, इंटू आर स्क्वायर मतलब ट्वेल्व दो बार, और हाइट मतलब, हाइट मतलब फाइव, तो ये थ्री से फोर बार में कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा टू फोर्टी, और पाई तो लगाएंगे ही, तो पाई मतलब आप चाहें तो इस तरीके से भी आंसर निकाल सकते हैं, इस तरीके से भी आंसर निकाल सकते हैं। और सेम तरीके से आप we one भी निकाले होंगे, we one में आप निकाले थे थ्री हंड्रेड फोर्टीन पाई, इसे आप लोग उस तरीके से निकालिएगा तो हंड्रेड पाई आएगा। मतलब पाई ना कैलकुलेट करिएगा, पाई को पाई रहने दीजिएगा, और तब सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड पाई आएगा। तो मैं यहाँ लिखूंगा V one is equal to hundred pi. अब हमें रेशियो निकालना था volumes का, तो मैं V one by V two निकालूंगा। We one की वैल्यू क्या आई थी हंड्रेड पाई, we to की वैल्यू आई थी टू फोर्टी पाई। अब आप लोग समझ जाओगे क्यों मैं पाई वाले ले रहा हूँ। ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, टेन बाई ट्वेंटी फोर मिलेगा, टू फाइव ज़ा टू ट्वेल्व ज़ा, आंसर आएगा फाइव बाई ट्वेल्व, ठीक है। यानी रेशियो आएगा फाइव इज टू ट्वेल्व का, ठीक है। इसीलिए मैंने पाई के फॉर्म में निकाला और कोई रीजन नहीं था, क्योंकि रेशियो में पाई कैंसिल हो जाएगा, जिससे इसको सॉल्व करना थोड़ा सा कठिन पड़ता है, इसको सॉल्व करना आसान पड़ता है। देख भी रहे होंगे पाई से पाई कट जा रहा होगा, इसको सॉल्व करते तो फिर कटता नहीं और दिक्कत होती सॉल्व करने में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व हो गया होगा आपसे, समझ में भी आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, a heap of water is in the form of, sorry, a heap of wheat है, वाटर नहीं, is in the form of cone whose diameter is ten point five, diameter दे दिया है, हाइट दे दिया है, कह रहा है volume फाइंड करिए, तो पहले volume निकाल लेंगे। volume का फॉर्मूला क्या होता है, one by three pi r square h, ठीक है। तो volume one by three, pi की value twenty two by seven, radius कितना है, रेडियस है टेन पॉइंट फाइव, ये डायमीटर दिया है टेन पॉइंट फाइव, रेडियस क्या हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव का आधा यानी ten point five by two, तो रेडियस का स्क्वायर है यानी ten point five by two into ten point five by two. और हाइट की वैल्यू कितनी है, हाइट की वैल्यू है थ्री, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, ये थ्री से ये थ्री गया। इसे कैलकुलेट कर लीजिएगा आप लोग, इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर आएगा eighty six point five four six metre cube, क्योंकि सब कुछ मीटर में गिवन था, तो ये volume आ जाएगा। फिर पूछ रहा है क्वेश्चन में हीप को कवर करना है कैनवस से, तो हीप एक्चुअली आपका कोन के फॉर्म में था, इसको कवर करना है किससे, कैनवस से। और जब कवर का कॉन्सेप्ट आता है, मतलब ढकने का कॉन्सेप्ट आता है, तो कर्व Surface Area निकालना पड़ता है। मैंने आपको ये बात फर्स्ट exercise में बताई थी। तो मुझे एक्चुअली कर्व Surface Area निकालना पड़ेगा। कर्व Surface Area क्या होता है, पाई आर एल होता है, लेकिन एल तो हमें नहीं पता, तो एल भी निकालना पड़ेगा अलग से, है ना, एल निकालना पड़ेगा। एल स्क्वायर क्या होता है, H square plus radius square के इक्वल होता है। एच की वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू है थ्री, थ्री का स्क्वायर प्लस रेडियस की वैल्यू टेन पॉइंट फाइव, इसे आप लोग डिवाइड कर लीजिएगा, ये आएगा फाइव पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो फाइव पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, फाइव पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर होता है twenty seven point five six two five, ठीक है। अब नाइन ऐड कर देंगे इसमें तो ये आएगा thirty six point five six two five, ये एल स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी। स्क्वायर उधर जाएगा तो रूट में आ जाएगा, तो root thirty six point five six two five, ठीक है। तो जब आप इस रूट को सॉल्व करेंगे, कैलकुलेटर से सॉल्व कर लीजिएगा, नहीं तो सॉल्व नहीं हो पाएगा। ये आएगा six point zero four six six nine centimetre, तो ये एल की वैल्यू आ जाएगी। तो अब यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे twenty two by seven, radius था मेरा फाइव पॉइंट टू फाइव और स्लेंट हाइट यानी कैपिटल एल, इसकी वैल्यू आई सिक्स पॉइंट जीरो फोर सिक्स, ठीक है। अब इसे आप लोग कैलकुलेटर से ही सॉल्व कर पाएंगे, है ना। तो ये आपका आंसर आएगा ninety nine point three zero five six four centimetre, sorry metre cube, ठीक है। कहने का मतलब हंड्रेड के आसपास आएगा। आप कैलकुलेट करेंगे तो अलग आ सकता है, मैं कैलकुलेट करूंगा तो अलग आएगा, क्योंकि मैंने मैनुअली कैलकुलेट किया है, कैलकुलेटर से नहीं कैलकुलेट किया है, ठीक है। कैलकुलेशन मेरा थोड़ा सा फास्ट है, इसे मैंने मैनुअली कैलकुलेट किया है। आप कैलकुलेटर से करेंगे तो हो सकता है थोड़ा बहुत अलग आए, ठीक। तो इस क्वेश्चन में कुछ नहीं करना था, volume बोला था निकालने के लिए, फॉर्मूला लगा के volume निकाल लिया हम लोग, थोड़ा सा कैलकुलेशन टफ था। फिर हमें कर्व Surface Area बोला था, डायरेक्ट तो नहीं बोला था लेकिन कैनवास बोला था, तो समझ गए कि कर्व Surface Area निकालना है। फॉर्मूला पाई आर एल होता है, तो एल निकालना पड़ता है, एल इसी फॉर्मूले से निकालते हैं। तो रूट में इतना बड़ा नंबर आ रहा था तो मैंने एल की वैल्यू निकाली तो ये आई, ठीक है। इसे मैंने कैलकुलेटर से निकाला है तो ये आई थी वैल्यू। फिर मैंने एल की वैल्यू पुट की और इसे कैलकुलेट किया तो ये आया, ओके। तो नौ के नौ क्वेश्चन सॉल्व हो गए, NCERT में नाइन ही क्वेश्चन दिए हैं थर्ड वाले exercise में। अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या फिर टेलीग्राम चैनल पे पूछ लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।